नमस्ते, जय श्री राम। आप सभी को मेरी तरफ से महर्षि वाल्मीकि जयंती की बहुत सारी शुभकामनाएँ। मैं महर्षि वाल्मीकि जी को सत्य सत्य नमन करती हूँ। इनकी रचना रामायण, जो ना कि सिर्फ भारत में अपितु पूरे विश्व में मानव के एक सूत्रधार में परोती है, उनको प्रेम और भावना से जोड़ती है, जो भगवान पुरुषोत्तम श्री राम से जोड़ती है। जिस रचना से जो है इन्होंने बताया कि किस तरीके से एक परिवार को रहना चाहिए, ना कि आज के कलयुग की तरह कि भाई भाई का सगा नहीं है, बहन भाई का सगा नहीं है, बाप बेटे की नहीं पड़ती है। लेकिन भगवान पुरुषोत्तम श्री राम ने जो है एक जो इस पूरे विश्व को संदेश दिया है मानवता का, प्रेम का, भाई भाई के प्रेम का, पिता और बेटे के प्रेम का, माता और बेटे के प्रेम का, एक पति पत्नी का प्रेम कैसा होना चाहिए, वो श्री वाल्मीकि महर्षि वाल्मीकि जी ने अपनी रचना में बताया। इतने महान ऋषि मुनि जो हैं हैं हमारे भारत के, जिनके ज्ञान के आगे जो है वो और वेस्टर्न जो विचार हैं, जो कल्चर है, जो उनके बहुत मतलब फीका है उनका। भारत सदैव से अध्यात्म की भूमि रही है, भगवान की भूमि रही है, ज्ञान की भूमि रही है, महर्षि महर्षियों मुनियों की भूमि रही है। भारत सदैव से जाना ही जाता है ऋषि मुनियों की भूमि के लिए, अध्यात्म की भूमि के लिए, पूजा पाठ के लिए। तो ये जो भारत है सदैव से ही इसने विश्व कल्याण की बात कही है। हमारे महर्षि जो मुनि हैं भारत के, उन्होंने सिर्फ किसी एक केवल क्षेत्र की बात नहीं की, कल्याण की बात नहीं की, क्षेत्र या किसी एक समुदाय की बात के कल्याण के लिए नहीं की है। उन्होंने सदैव जो है धरती को है वसु वसुधैव कुटुम्बकम का नारा दिया कि ये जो धरती है ये हमारी है। पशु पक्षी वायु जो जल है, जो पेड़ पौधे, सबकी उन्होंने सबके कल्याण की बात की है, सबके प्रति उनका दया भाव है। और हम को बहुत ही गर्व महसूस होना चाहिए कि हम इसी ऋषि महामुनियों की संतान हैं। इनके ज्ञान को थोड़ा सा जो इस आधुनिक युग में हम भटक गए हैं, हमें जानना चाहिए। इनके लिखे हुए ग्रंथों को हमें जानना चाहिए। जो 800 सालों से जो यहाँ भारत में जो हुआ, जो मुग़लों का आक्रमण हुआ, उसके बाद जो ब्रिटिशर्स आए, उन्होंने सब कुछ तहस नहस कर दिया। लोगों की मानसिकताएं बदल गई, वैसी विचारधाराएं हो गई मार काट वाली, वैसे ही उनकी सोच हो गई बांटने की, इस तरीके से जो कि पहले नहीं थी। तो इसलिए आज के युवाओं को जो है, अगर वो चाहते हैं कि हमारा भारत जो है विश्वगुरु बने, तो सबसे पहले सत्य को जानें, सत्य को पहचानें, खुद से खोज करें और ये ध्यान रखें कि, कि भारत का जो पीढ़ी है, ये उन्हीं महान ऋषियों की है, मुनियों की है, जो ज्ञान से परिपूर्ण थे, जिन्होंने पूरे विश्व को ज्ञान दिया, जो रिसर्च खोजे जो आज हमारा वेस्टर्न कल्चर, जो वेस्टर्न देश कर रहे हैं, वो हमारे ऋषि मुनि महान जो थे, वो आज से लाखों करोड़ों वर्ष पूर्व कर चुके थे। उन बस उन खोजों को, उनको पढ़ने की ज़रूरत है, उनको रिसर्च करने की ज़रूरत है। हमारा देश फिर से महान जो विश्व गुरु बन जाएगा। हाँ, ये बातें हैं ज़रूर कि जब मुगल्स यहाँ आए तो उन्होंने बहुत सारे ग्रंथों और महान ज्ञान को नष्ट कर दिया, जला दिया है, जिसमें सबसे ज़्यादा आपने पढ़ा होगा नालंदा यूनिवर्सिटी का, कि जब वो जली थी तो कई महीनों तक वो जो है जलती रही थी। मतलब सोचिए कितना ज्ञान हमारे ऋषि मुनि लिख गए थे ग्रंथों में, रचनाओं में, लेकिन उसको जला दिया गया, जलन के मारे भस्म कर दिया गया उनको। लेकिन कहते हैं ना कि डीएनए ऐसा होता है, ऋषि मुनियों महान उनकी संतानें हैं हम लोग, तो आप लिखी हुई चीज़ें जला सकते हो, लेकिन अध्यात्म से जो है हम ज्ञान को प्राप्त कर सकते हैं। हम उनकी संतानें, हमारे डीएनए में उन, उनका ज्ञान है, तो हम सब कुछ फिर से प्राप्त कर सकते हैं। तो बस सत्य को जाने, सत्य को पहचाने, खोज करें क्या सत्य है और क्या असत्य है, और भारत को विश्व गुरु बनाने में अपना योगदान दें। जय हिंद, वंदे मातरम।